कपकोट तहसिल के अंतरगत ग्राम बाचम में लगी आग से चार घर राख में तब्दिल हो गए हैं घरों में रखी नगदी, जिवराद, सईथ, सारा सामान भी चल कर नश्ट हो गया है ग्रामिलू ने आग बुझाने की काफी कोशिश की लेकिन आग की तेज लप्टू ने घरों को अपने आगोश में ले लिया कपकोट के ब्लॉक प्रमोग गोविन दानू ने गाओं का भ्रमन कर प्रभावित परिवारों से मुलाकात की तथा आर्थिक मदद दिलाने का भरोशा दिलाया बाचम गाओनिवासी महेश कुमार पुत्र जवाहर राम, दीपक राम पुत्र पुषकर राम, पुषकर राम पुत्र कल्यान राम तथा एक अन्य के घरों में आग लग गई पटवरी ने मौकी पर पहुंच कर नुक्षान का जाईजा लिया तथा प्रभावित परिवारों को मदद का भरोशा दिलाया इस घटना में चारू परिवारों को लाखों रूपयों का नुक्षान हुआ है घर में रखी नगदी जिवरात तथा घरीलू समान जलकर खाक हो गए हैं ग्रामेनों ने प्रभावित परिवारों को आर्थिक मदद दिलाने की मांग की है सिचेन न्यूज के लिए सुरेश पांडे की रिपोर्ट झाल जा खालों को आर्थिक में घर यचान सुरेश पांडे की रिवरावित उपस्ति इस जल खालों के रिचान जलकर एंडे की है